Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार। बात करेंगे राहु देव के ऊपर कि जन्म कुंडली के अनुसार अगर आपके राहु देव इन भावों में बैठे हुए हैं और आपको राहु की महादशा अंतर्दशा लगी हुई है या फिर गोचर में राहु आपके इस भावों में चल रहे हैं, तो आपके जीवन में क्या जो है कहीं ना कहीं रुकावटें, परेशानी राहु आपको देंगे। तो पूरी वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा कि आपके राहु आपकी जन्म कुंडली में आपको क्या फल दे रहे हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों राहु बेसिकली कुंडली के बारहवें भाव से संबंध रखते हैं। बारहवां भाव कुंडली का खर्चों का भाव भी है, कहीं ना कहीं हॉस्पिटलाइजेशन भी है, और राहु बेसिकली आपके दिमाग के विचार हैं। बुध बुद्धि है तो राहु विचार हैं। जब कभी राहु आपके आपको खराब फल दे रहे हों तो बुध को अच्छा करना जरूरी होता है, क्योंकि दिमाग में चलने वाले विचार आपके राहु होते हैं और जो आपने डिसीजन लेने होते हैं वो आपका बुध होता है। तो मैं बात करूंगा राहु आपकी जन्म कुंडली में किन भावों में बैठ के आपको बुरे फल देते हैं। दोस्तों राहु जब लगन में बैठते हैं तो लगन का जो बेसिक कंडीशन होती है कि लगन आपके जीवन का वो भाव होता है, वो आपकी पर्सनैलिटी होती है जो आपके जीवन की एक विचारधारा को कहीं ना कहीं डायरेक्ट करती है, आपको चलाती है। लगन में बैठे हुए ग्रह एक तरह से राजा की गद्दी पे बैठे हुए ग्रह होते हैं, क्योंकि लगन में सूर्य उच्च के हैं तो मंगल की राशि है। तो इन्हीं भावों में बैठे राहु कहीं ना कहीं सूर्य का जो तख्त है, सूर्य जो राजा है, उसको ग्रहण लगाते हैं। तो इसीलिए लगन में जब कभी आपके राहु देव आके बैठ जाएं, चाहे वो गोचर में हो, चाहे वर्षफल में हो, या फिर आपकी जन्म कुंडली में हो, तो लगन में जब राहु देव बैठेंगे तो आपके कामों में रुकावटें, अड़चने आना निश्चित है। आपकी जिंदगी में कहीं ना कहीं भागदौड़ जो है वो लगी रहेगी। सूर्य का जो यश है, कीर्ति है, मान सम्मान है, उनमें कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम्स जो है वो देखने को मिलेंगी, क्योंकि सूर्य आपकी आत्मविश्वास भी है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो बूस्ट अप कॉन्फिडेंस लेवल है वो सूर्य होता है, और आपकी नौकरी, आपकी सरकारी कामकाज जितने भी होते हैं ये सूर्य से ही हम देखते हैं। तो राहु जब लगन में बैठते हैं दोस्तों तो सूर्य को ग्रहण भी लगाते हैं और पिता से विचारिक मतभेद होना भी निश्चित बन जाता है। तो राहु लगन वालों को ये ध्यान रखना चाहिए, जब कोई भी वो डिसीजन लें, किसी भी प्रकार का वो डिसीजन लें, चाहे वो जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से लें, चाहे वो चेंज ऑफ प्लेस के पॉइंट ऑफ व्यू से लें, चाहे वो किसी भी कामों में अपना दिमाग जो है वो लगा रहे हैं, तो इन कंडीशंस में राहु के उपाय आपको जो है वो करने चाहिए और सूर्य के दान जो है वो भी करने चाहिए दोस्तों, क्योंकि लगन में जब कोई ग्रह आएगा वो बेसिकली सूर्य और मंगल से डिनोट होके ही चलेगा और इसी भाव में जो शनि देव हैं वो नीच के होते हैं। तो राहु का जो प्रकोप है वो बेसिकली अपने दुश्मन ग्रहों के ऊपर लगेगा, क्योंकि सूर्य और राहु का ग्रहण जो है वो लगन में बन जाता है। तो राहु के जो कलर्स हैं जैसे कि ब्लू कलर्स हो गया, तो इन चीजों को आपको अवॉइड करना चाहिए और राहु के दान करने जरूरी हैं और सूर्य को मजबूत करना भी जरूरी है, तभी आपका लगन, आपकी पर्सनैलिटी जो है वो मजबूत होगी। दोस्तों जब जन्म कुंडली के राहु आपके पंचम भाव में बैठते हैं, अब पंचम भाव बेसिकली दोस्तों आपके कहीं ना कहीं एजुकेशन का भाव भी है, आपके बच्चों का भाव भी है। पंचम भाव कुंडली का एक ऐसा भाव होता है दोस्तों, जब यहाँ कोई भी ग्रह आता है तो वो कभी भी नीच या उच्च के फल नहीं देता, क्योंकि एजुकेशन जो है वो हर इंसान को चाहिए। अब वो किस तरीके से अपने एजुकेशन को अडॉप्ट करता है, उसकी कॉमन सेंस क्या कहती है, किस फील्ड में उसने जाना है, तो वो पंचम भाव डिसाइड करता है। अब पंचम भाव के बिल्कुल सप्तम भाव जो सामने वाला भाव होगा वो आपका ग्यारहवां भाव होगा। अब उससे आपने इनकम कमानी है, तो जरिया चाहे वो आपकी एजुकेशन का कोई भी हो, चाहे वो आपने किसी भी लाइन में अपनी एजुकेशन की हो, लेकिन इनकम ऑफ सोर्स जो है वो आपका इलेवेंथ हाउस ही डिनोट करता है। तो राहु जब पंचम भाव में बैठते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपकी कॉमन सेंस को बढ़ा देते हैं, आपकी एनर्जी लेवल को बढ़ा देते हैं। लेकिन सूर्य का ही ये राशिपति भाव है, सिंह राशि यहाँ पे पड़ती है, और जब राहु और सूर्य आपस में मिलते हैं दोस्तों, तो ये शुक्र को भी कहीं ना कहीं नुकसान करते हैं और कहीं ना कहीं बृहस्पति का पक्का घर है पंचम भाव, तो पितर ऋण जो है, बृहस्पति का जो ऋण है वो भी यहाँ पे लगा देते हैं। तो अटकलें, मुसीबतें, परेशानी, रुकावटें पंचम भाव से जो है वो देखी जाती हैं। लव मैरिज आपकी पंचम भाव से देखी जाती है। मोस्टली केसेस में जब शुक्र कुंडली में खराब बैठे हों, शुक्र आपके छठे में हो, अष्टम में हो, कहीं ना कहीं आपके शुक्र टेंथ भाव के भी बैठे हों और पंचम का राहु बैठा हो दोस्तों, तो ये लव मैरिज को भी कहीं ना कहीं डिनोट करता है। लगन का शुक्र भी बैठा हो और पंचम में राहु बैठे हो, तो इन कंडीशंस को आपको देख के चलना होता है। पंचम भाव ईस्ट की दिशा है, तो ईस्ट यानी कि पूरब मुखी मकान में बैठे हुए राहु का आपको मकान जो है वो, वो भी नहीं जो है वो लेना चाहिए, पिता से बना के रखनी चाहिए। और सबसे जरूरी यहाँ पे राहु बाहर की जो चीज़ें होती हैं उन चीज़ों, जैसे कि कोई खान पान की चीज़ें होती हैं, उन चीज़ों को आपको अवॉइड करना जरूरी है, क्योंकि राहु पंचम में बैठ के आपको लगन को भी देखेंगे और भाग्य भाव को भी देखेंगे। तो यहाँ पे आपने उपाय सुना होगा कि चांदी का हाथी अपने घर पे रखें जिसकी सूंड नीचे की तरफ हो, तो वो बेसिकली आपकी एजुकेशन या बच्चों की कंसंट्रेशन को भी कहीं ना कहीं वो अच्छा करता है। और राहु को चंद्रमा की मदद से हम शांत कर सकते हैं, इसलिए आप चांदी का हाथी अपने घर में जो है वो रख सकते हैं पानी में डिप करके।
दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट भाव बनता है राहु का, वो सप्तम सप्तम भाव बनता है। सप्तम भाव कुंडली का गृहस्थी भाव है दोस्तों, आपका बिजनेस का भाव है। अब बिजनेस के भाव में राहु का आके बैठना कहीं ना कहीं धोखा, छलावा, क्योंकि राहु की प्रवृत्ति क्या है? राहु की प्रवृत्ति है छल कपट धोखा। अगर ये बुरे भावों में बैठे हुए हैं तो आपके दिमाग में ये विचार जो है ये चलाते रहेंगे। आपके डिसीजन आपको लगेंगे कि अच्छे हैं, लेकिन बेसिकली राहु की प्रवृत्ति के कारण यहाँ पे आपके नुकसान ज्यादा होंगे और आपका प्रॉफिट कम होगा। तो सप्तम में राहु बैठेंगे तो शुक्र का भाव है, शुक्र की राशि तुला है, बुध का पक्का घर है। अब यहाँ पे राहु बैठ के आपको बुध यानी कि आपको धन की जो स्थिति है, आपके बिजनेस की जो स्थिति है, उसमें आपको धोखा देंगे। अगर आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो आपको चीटिंग जो है वो देखने को मिलेगी अपने पार्टनर की तरफ से। दूसरी कंडीशन में आप जुआ, सट्टा, लॉटरी, शेयर बाजार, शेयर मार्केट में अपना पैसा जो है वो डुबो देंगे। और सप्तम में राहु बैठे हों, शुक्र खराब हो, तो लव मैरिज में भी आपको जहाँ पे तरक्की जो है वो नहीं मिलती। इंसान लव मैरिज जो है वो कर लेता है, इंटरकास्ट लव मैरिज कर लेता है और बाद में उनको धोखा देखने को मिलता है। तो सप्तम का राहु उपाय आपको जो है वो करने चाहिए। इसके बाद बात करेंगे अष्टम के राहु की। अब इससे जो ज्यादा बुरा भाव जो है राहु के लिए जो बोला गया है वो अष्टम का राहु होता है, क्योंकि राहु अष्टम जब भाव में जब बैठते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपके कहीं ना कहीं एक शमशान का धुआं जिसे आप सुनते हैं वो एक प्रवृत्ति के राहु जहाँ पे आपको फल देते हैं। दूसरा ये भाव भी जो है ये कहीं ना कहीं शनि और मंगल से डिनोट होता है और मंगल बद का भाव है। अब राहु की प्रवृत्ति क्या है? राहु की प्रवृत्ति है अचानक से आपको धोखा देना, अचानक से आपको चोट लगाना। जब राहु अष्टम में बैठेंगे तो मंगल के कारण यहाँ पे आपके एक्सीडेंटल योग बन जाते हैं, आपके रिश्तों को खराब करते हैं, आपके अंदर एनर्जी लेवल को कहीं ना कहीं नुकसान करते हैं, पेट की समस्याएं आपके शरीर में, जोड़ों में दर्द वगैरह, या फिर आपकी कहीं ना कहीं मंगल के कारण आपके कंधों में भी कहीं ना कहीं समस्याएं जो है वो राहु यहाँ पे दे के रखते हैं। और राहु जब अष्टम में बैठते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको दक्षिण मुखी का मकान जो है वो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, क्योंकि दक्षिण का मकान जो होता है वो मंगल की प्रवृत्ति में आता है और राहु ऑलरेडी मंगल पद के भाव में बैठे हुए हैं। और अगर आपको राहु की महादशा भी लगी हुई है और राहु आपके अष्टम का बैठा हुआ है तो आपको उपाय जो है वो जरूर जरूर करने चाहिए, नहीं तो राहु की महादशा चाहे अंतर्दशा आपको फालतू के केसों में जो है वो उलझा के रख देगी। धोखा, चीटिंग प्रवृत्ति के लोग आपको मिलने शुरू हो जाएंगे और फालतू के विचार बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से आपके दिमाग में आएंगे, लेकिन वो आपके इंप्लीमेंट भी नहीं होंगे। फालतू की भागदौड़ जो है वो लगी रहेगी जब अष्टम का राहु बैठा होगा। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट भाव जो राहु का बनता है वो बनता है बारहवां भाव।
अब बारहवां भाव तो बेसिकली राहु का खुद का भाव होता है, लेकिन खुद के भाव में बैठा हुआ राहु बारहवें भाव में आपका नीच का होता है और नीच का ग्रह जब अपनी खुद की ही भाव में बैठेगा तो उसके फलों को हम रोक नहीं सकते, फल उसके निश्चित मिलते हैं। राहु यहाँ पे बृहस्पति को भी चोट करता है और कहीं ना कहीं आपके खर्चों को बढ़ा देता है, बरकत जो है वो कम हो जाती है। अगर आमदनी आपकी ज़्यादा है तो खर्चे उससे भी ज़्यादा होंगे। तो इसीलिए आप सोचते होंगे कि पैसा तो घर में आ रहा है, लेकिन खर्चे डबल होने के कारण पैसा जुड़ नहीं रहा या बरकत नहीं हो रही, तो ये राहु बारहवें भाव की निशानियां होती हैं। तो इसीलिए राहु बारहवें भाव में जब बैठते हैं तो अपने घर की छत को साफ रखें और बृहस्पति को अच्छा रखें। बृहस्पति को अच्छा रखने के लिए दोस्तों यहाँ पे आप चने की दाल जो है वो भी मंदिर में दे सकते हैं, केसर का तिलक जो है वो माथे पे लगा सकते हैं, बड़े बुजुर्गों की सलाह ले सकते हैं। और राहु बारहवें भाव में आपकी विदेशों की यात्राएं जो है वो भी करवाता है। तो मैंने खर्चे की बात की है, तो विदेशों की सेटलमेंट राहु की महादशा में बारहवें भाव में बहुत कम देखी गई है, लेकिन लोग चले जाते हैं बारहवें भाव के राहु में विदेश, लेकिन वापस भी जो है वो आ जाते हैं। तो इन कंडीशंस को देख के समझ के ही आपको जो है वो फल मिलते हैं। ग्रहों के उपाय निश्चित आपको करने चाहिए जब कुंडली में राहु आपके लगन में हो, पंचम में हो, सप्तम में हो, अष्टम का हो या फिर द्वादश का हो। तो इन भावों में राहु आपके फल जो है वो कुछ हद तक आपको खराब फल ही देते हैं। अच्छे फलों में नाइन्थ हाउस का राहु हालांकि नीच का है, लेकिन बृहस्पति का भाव है तो बृहस्पति को अच्छा करेंगे, राहु अच्छे फल देंगे। कर्म के भाव में बैठेंगे, दसम भाव में राहु बैठेंगे तो शनि के अकॉर्डिंग चलेंगे तो शनि अच्छे होंगे तो राहु के फल अच्छे होंगे। मंगल को पावर दीजिएगा यहाँ पे, जितना मंगल बलवान होगा राहु उतना ही कंट्रोल होगा। तो इसीलिए दसम भाव में राहु आपके चेंज ऑफ प्रोफेशन को भी दर्शाते हैं, चेंज ऑफ जॉब को भी दर्शाते हैं आपकी। अगर राहु यहाँ पे आपके अच्छे होंगे, शनि की चलाकी उसमें होगी, कहीं ना कहीं मंगल की पावर होगी, तो यहाँ पे आप एक अच्छे पॉलिटिशियंस जो है वो भी बन सकते हैं। बाकी कंडीशंस में दोस्तों राहु खाना नंबर चार का हो, दो का हो, ग्यारह का हो, तो इन बाबों में राहु के उपाय इतने निश्चित नहीं माने गए हैं। हालांकि यहाँ पे राहु फल एवरेज देते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप राहु को अच्छा करेंगे, उन बाबों के कारक ग्रहों को अच्छा करेंगे, तो राहु के फल आपको अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे। बेसिकली राहु को कंट्रोल और शांत करने के लिए दो ग्रहों की मदद ली जाती है, चंद्रमा और मंगल की। चंद्रमा अच्छे होंगे, चंद्रमा बलवान होंगे, राहु शांत होगा। जैसे जौ जो है वो राहु की कारक चीज है, जौ को दूध में धो के अगर पानी में जल प्रवाह करते हैं तो राहु इससे शांत होते हैं। दूसरी कंडीशन में जौ को अगर आप लाल कपड़े में बंद करके उसमें थोड़ा सा कच्चा दूध का छींटा लगा के एक बारी वजन के ऊपर रखते हैं तो यहाँ पे मंगल की प्रधानता ज्यादा होगी, राहु को कंट्रोल करें।
तो ये प्रवृत्तियां राहु की दशा, महादशा, गोचर या वर्षफल जो है उनमें देखी जाती हैं। अगर आप भी राहु की परेशानियों से कहीं ना कहीं दुविधा में हैं, परेशानियों में हैं, तो अपनी कुंडली के बैठे हुए इस राहु को जरूर देखें, तभी आपकी परेशानियों का जो हल है वो निश्चित होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं इसी साथ कि आपको वीडियो जो है वो पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन की जो बेल है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा। ऐसे ही और वीडियोस टॉपिक्स हम आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।